Hello friends, welcome to HiFi study. दोस्तों, आप में से बहुत सारे अभ्यर्थी मुझे कमेंट्स करते हैं, मुझे मैसेज करते हैं कि सर आखिरकार एग्जाम कब तक होगा सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का, क्योंकि फर्स्ट थर्ड का हो गया है। अब यहाँ पे दोस्तों जितने भी बैक वाले स्टूडेंट हैं या फिर जितने भी प्रत्यावेदन वाले स्टूडेंट हैं उन सभी का एग्जाम इधर सेकंड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर का जिनका भी है वो इधर दिसंबर माह में होना है। लेकिन आखिर कब तक होगा, तो यहाँ पे मैं आपको डेटा बता रहा हूँ। यहाँ पर आप सभी को पता है कि जैसा दिसंबर 2022 की अगर हम बात करें तो 3 नवंबर को इसका फॉर्म का नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि आपके एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो भरे जाने हैं। अब यहाँ पे दोस्तों बात ये हुई कि जब 3 नवंबर 2022 को आपका नोटिफिकेशन आया कि फॉर्म भरे जाने हैं, उसके 45 दिन बाद की एक डेट रखी गई जो कि 19, 20, 21 दिसंबर को सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा, 23, 24 दिसंबर को फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा जो है वो करवानी है, वो डेट शीट आ गई थी। ठीक है, तो यहाँ पे एक मोटा मोटी कह सकते हैं कि 45 दिन बाद, यानी जिस दिन आपका परीक्षा फॉर्म का नोटिस आया था उस दिन के 45 दिन बाद, कहने का मतलब यह है कि डेढ़ महीने बाद जो है आपकी परीक्षाओं की जो डेट है वो आ गई थी, मतलब कंफर्म डेट हो गई थी। अब वही अगर हम उस डेटा को बात करते हैं, अगर उस डेटा की हम बात करेंगे यहाँ पर वही जून वाले डेटा को हम लोग यहाँ पर देखते हैं, तो जो आपका जून वाला डेटा है वो 5 जून को परीक्षा फॉर्म की नोटिस जारी की गई थी कि 5 जून को आपकी परीक्षा की नोटिस जारी की गई थी, आपके परीक्षा फॉर्म भरे जाने हैं। उसके 25 दिन बाद की एक डेट रखी गई जो कि 26 से लेकर के 30 जून और 1 जुलाई तक जो है आपकी परीक्षा कंडक्ट होनी है फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर की। किसी कारणवश कोई एग्जाम फंस रहा था, उसकी वजह से 6 दिन बाद की एक नई डेट जारी की गई। वो डेट थी 3 से लेकर के 5 तक फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा और 6 से लेकर के 8 जुलाई तक जो है थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा। तो मोटा मोटी कह सकते हैं 25 6 31, यानी कि दोस्तों आपको पता है कि एक महीने का टाइम कम से कम तो लगता ही आपका एग्जाम करवाने में, जब आपकी परीक्षा फॉर्म भरे जाने हैं और उसके बाद जो डेट आएगी वो एक महीने का अंतर रहता है उसके बीच में। तो ये कह सकते हैं दोस्तों कि आपकी इस बार की परीक्षा जो प्रस्तावित थी 3 दिसंबर 4 दिसंबर को बोला जा रहा था, तो वो हो सकता है कि मिड दिसंबर या फिर लास्ट दिसंबर भी जा सकता है, क्योंकि दिसंबर माह में परीक्षा कंडक्ट करानी है, वो आपकी दिसंबर लास्ट भी आपका दिसंबर माह ही माना जाएगा। ऐसा नहीं कि शुरुआत में ही आपकी परीक्षा जो है वो कराई जा सकती है। तो अगर आपका इधर आपका 20 नवंबर तक अगर परीक्षा का फॉर्म नहीं आता है तो आप लोगों ने दोनों में देखा होगा, एक चीज़ नोटिस किया होगा आपने कि मंथ के शुरुआत में आपकी परीक्षा फॉर्म की डेट आ जाती है और मंथ के लास्ट तक आपकी परीक्षा जो है वो कराने की डेट आ जा सकती है, यानी एग्जाम की डेट आ जाती है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगर आपका इधर 20 तारीख तक आपका परीक्षा फॉर्म की डेट आ जाती है, परीक्षा फॉर्म से रिलेटेड नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है पीएनपी की तरफ से, तो ये कह सकते हैं कि आपकी परीक्षा जो है मिड दिसंबर या फिर लास्ट दिसंबर तक हो सकती है। ठीक है, अब उसके पहले पीएनपी बहुत जल्दी करे तो उसके पहले भी करा सकती है। ठीक है, अगर देखिए ये तो एक नॉर्मल है, ये तो एक नॉर्मल बीच के दिन मैंने आपको बताए हैं कि इतने दिन बाद आपके एग्ज़ाम होते हैं। तो इससे पहले भी परीक्षा जो है वो पीएनपी अगर बहुत जल्दी करती है तो कंडक्ट करा सकती है, वरना एक से डेढ़ महीने का टाइम बीच में लग जाता है। और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, अगर बहुत जल्दी अगर मान लीजिए थोड़ा सा एग्जाम अगर लेट भी होता है, दिसंबर के लास्ट में भी जाता है, तो ये मान के चलिए कि परीक्षा फॉर्म आपका दिसंबर के फर्स्ट वीक में यानी दो तीन चार तारीख में नोटिफिकेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा और आपकी परीक्षा जो है वो लास्ट मंथ में कंडक्ट करा ली जाएगी। वहीं पर अगर आपका मिड दिसंबर में देखने को मिलता है, जैसा कि दो हज़ार बाईस में देखने को मिला था कि उन्नीस से आपका एग्जाम जो है वो स्टार्ट हुआ था, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, तो उसके लिए नोटिफिकेशन जो है इनको नवंबर के लास्ट में या बीस नवंबर तक आपका जारी करने की पूरी की पूरी उम्मीद है कि हो सकता है आपका इस इधर बीच में अगर जारी किया जा सकता है तो डेफिनेटली आपका एग्जाम जो है वो आपका आ, मिड दिसंबर में कराया जा सकता है। ठीक है, इस वीडियो को दोस्त मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया गया। जय हिंद, वंदे मातरम।